दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल क्लियर एग्ज़ाम पर। इस वीडियो में हम लेकर आए हैं RAJSTHAN VDO का जो एग्ज़ाम हुआ है। दो दिन एग्ज़ाम चला है, 27 और 28 दिसंबर दोनों शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है। इस प्रकार टोटल हमारे पास चार शिफ्ट में पेपर हुआ है Gram vikas adhikari RAJSTHAN का। आज हम उसकी अनुमानित कट ऑफ आपके साथ डिस्कस करने आए हैं। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी और यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अब हम आपके साथ बात करते हैं कि कितनी कट ऑफ जाने की संभावना है इस पेपर में। तो इतने नंबर आए तो आपका सिलेक्शन पक्का। तो यदि हम बात करें डेट 27 दिसंबर और 28 दिसंबर, दोनों दिन फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्ट में पेपर हुआ है। टोटल चार शिफ्ट में पेपर पूरा हुआ है। तो यदि हम कैटेगरी वाइज मेल और फीमेल बात करें कट ऑफ की, तो इसमें हमारा अनुमान है कि जनरल में कट ऑफ इससे ऊपर तो नहीं जाएगी, इससे तो नीचे ही जाएगी, या इतनी है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। जनरल की कट ऑफ की बात करें, यदि आप मेल हैं तो 55 प्लस या 55 तक अगर आपके नंबर हैं तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं, और तिरपन फीमेल के लिए। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो 55 और तिरपन दोनों सेम रहेगी इसमें। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में एक दो नंबर कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन कट ऑफ सेम रहने की उम्मीद है। एससी की बात करें तो 50 और 48, मेल में 50 और फीमेल में 48 कट ऑफ जाने की संभावना है। अगर आपके इतने नंबर हैं तो आप अपने आप को मेंस के लिए तैयार कर सकते हैं। एसटी की बात करें तो 50 और 48 कट ऑफ अनुमानित है एसटी की। अगर आप सभी इस सेफ स्कोर को पार करते हैं तो आप अपनी मेंस की तैयारी को जारी रखें। तो धन्यवाद दोस्तों। आप देख सकते हैं कि वीडो के लिए फीमेल की कट ऑफ अगर 38 भी है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। और एक्स सर्विसमैन की बात करें तो 35 मेल और 35 फीमेल में भी आप सेफ हैं। तो धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।